Hello everyone, welcome to IFAS. Good evening to all of you. I hope you are doing great. तो यहाँ पे आज मैं जुड़ा हूँ एक ऑफ टॉपिक वीडियो के ऊपर। तो यहाँ पे जैसे क्वेश्चंस आता है, बहुत सारे स्टूडेंट्स का यही क्वेश्चन आता है कि why NET aspirant student student attempt SET exam. तो क्या नेट जो एस्पिरेंट है, जो हमारे NET exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ugc net exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, क्या वो SET exam देना कंपलसरी है या नहीं है, या फिर वो दे सकते हैं या नहीं दे सकते? ओके, तो मैं एक ही चीज बताना चाहूंगा, अगर आप ugc net के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप SET exam भी दे सकते हो, क्योंकि हमारा जो ugc net का जो syllabus है, PAPER1 हो पेपर 2 हो, और उसी हिसाब से जो सेट का हमारा PAPER1 होता है पेपर 2 होता है, syllabus दोनों का ही सेम होता है। वहां पे भी हम वही teaching, research, communications, higher education, people development, environment, logical reasoning, mathematical aptitude करते हैं। उसी तरह हमारा जो मैनेजमेंट syllabus या फिर जो पेपर 2 का भी syllabus होता है डिट्टो सेम होता है as compare to our ugc net. Okay, वहां पे भी सेट में भी हमारा वही syllabus होता है। तो अगर आप ugc net के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो डेफिनेटली आप ये एग्जाम को, SET exam को दे सकते हो। और देखिए, अगर आप ugc net को दे सकते हो, सेट मतलब ऐसा नहीं है कि आपके लिए आ, कोई कंपलसरी है, दे भी सकते हो नहीं भी दे सकते हो। तो मैं अगर मेरा एडवाइस लोगे तो डेफिनेटली आपको SET exam देना चाहिए, क्योंकि, क्योंकि अगर आप सेट दे रहे हो और आपका सेट क्वालिफाई हो जा रहा है तो आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि यस, मैं ugc net exam को भी क्लियर कर सकता हूं। ओके, तो अगर हम कंपेयर करेंगे ugc net के साथ, तो ugc net का जो क्वेश्चंस के स्टैंडर्ड होते हैं थोड़ा सा हायर होता है as compare to our SET exam. तो सेट में इतने डिफिकल्ट क्वेश्चंस पूछे नहीं जाते हैं, बट कंसेप्ट हमारे सेम है। क्योंकि अगर आप SET exam दे रहे हो और अगर आपका क्लियर हो रहा है तो it's means that your concept is clear, आपका कंसेप्ट बहुत ही, कंसेप्ट के ऊपर आपका पकड़ बहुत ही अच्छा है, तो डेफिनेटली वो आपको बहुत ही ज्यादा बेनिफिट देगा जब आप फाइनल ugc net exam में बैठोगे। ओके, PAPER1 में भी वही है, PAPER1 में भी ditto same to same syllabus है, सेम टू सेम क्वेश्चंस आते हैं आपके, बट वहां के जो क्वेश्चंस के स्टैंडर्ड होते हैं हमारे ugc net में थोड़ा सा हायर होता है, थोड़ा सा हायर वर्जन होता है, थोड़ा सा क्रिटिकल एनालिसिस करना पड़ता है। बट हमारा अगर सेट में देखोगे तो ज्यादातर यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं और इतने ज्यादा डिफिकल्टी नहीं होते हैं। मैं अगर बोलूंगा इजी टू मॉडरेट लेवल के ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके सेट PAPER1 में या फिर पेपर 2 में भी। बट अगर आप ugc net में कंपेयर करोगे तो इजी, मॉडरेट और डिफिकल्ट लेवल वाले भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्योंकि वहां पे आपको जेआरएफ के लिए जाना होता है, क्योंकि जूनियर रिसर्च फेलोशिप का एग्जाम जो होता है वो nta ugc net करता है, बट सेट में आपका जेआरएफ का एग्जाम, एग्जाम जेआरएफ के लिए नहीं होता है। ओके, तो आप अगर सेट क्वालिफाई भी कर लेते हो तो स्पेसिफिक सेट स्पेसिफिक वही स्टेट में आप पीएचडी के लिए भी एनरोल कर सकते हो and as well as for assistant professorship के लिए क्वालिफाई कर सकते हो। तो मेरे, मेरा अगर एडवाइस मानोगे तो डेफिनेटली जो भी हमारे nta ugc net के एस्पिरेंट्स हैं, डेफिनेटली आपको जाना चाहिए, इस एग्जाम को देना चाहिए और आपको पता चल जाएगा कि एग्जाम, एग्जाम का क्वेश्चन पैटर्न क्या होता है, किस लेवल का आ रहा है, मेरा प्रिपरेशन कब अब तक कितना स्ट्रांग हो गया है। तो इससे क्या मिलेगा, इससे आपको एग्जाम के बारे में आइडिया मिल जाएगा। और जो एग्जाम का फियर होता है, तो जितना ज्यादा आप SET exam दोगे, अब SET exam आप कोई, कोई भी SET exam दे सकते हो, ऐसा नहीं है कि आपको स्पेसिफिक वही स्टेट से बिलोंग करना पड़ेगा तब जाके आप ये एग्जाम को दे सकते हो, नहीं, इट्स नॉट कंपलसरी। तो आप कोई भी SET exam दे सकते हो, जैसे हमारे वेस्ट बंगाल सेट आ रहे हैं, महाराष्ट्र सेट है, नॉर्थ ईस्ट सेट है, तो कोई भी आप SET exam दे सकते हो, देख सकते हो कि आपका प्रिपरेशन लेवल कब तक, कहां तक पहुंचा है, कैसा आपका प्रिपरेशन चल रहा है। तो इससे आपको एक बूस्टअप मिलेगा, एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि अगर मेरा SET exam क्लियर हो रहा है तो डेफिनेटली मैं nta ugc net exam को भी क्लियर कर सकता हूं। ओके, तो डेफिनेटली इस एग्जाम को देना चाहिए ताकि आपको एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड आपका डेवलप हो जाएगा। तो so with this I will conclude my session here. तो आई होप आपको ये सेशन इंफॉर्मेटिव लगा होगा और थोड़ा सा आपको आइडिया मिल गया होगा कि क्यों nta ugc net के जो एस्पिरेंट्स हैं उनको SET exam देना चाहिए। तो definitely go for it, go for the SET exam, SET exam दे दीजिए और अपने पढ़ाई में एक कॉन्फिडेंस, एक बूस्टअप लेके आइए। Okay, so with that note, thank you very much everyone for joining with me. इसी तरह पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, मोटिवेटेड रहिए, फोकस रहिए। डेफिनेटली आपका एग्जाम, जो भी एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो, वो nta ugc net हो या फिर SET exam हो, डेफिनेटली आपका क्लियर होने वाला है इसी अटेम्प्ट में। ओके, अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को दबा लेना है और जितने भी आपके फ्रेंड है सबके साथ शेयर करना है। ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि इस इंफॉर्मेशन सभी तक पहुंचना चाहिए। तो जो स्टूडेंट्स को पता नहीं है कि उनको SET exam देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, उन तक भी पहुंचना चाहिए ताकि वो भी SET exam के लिए प्रिपरेशंस करना स्टार्ट करें और साथ ही साथ nta ugc net के लिए भी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दे। Okay, so that's all from my side. Thank you very much everyone and happy learning to all of you.